Hello everybody, welcome to my channel. This is Professor Evneet. So today I am going to teach you negotiable instruments. इस वीडियो की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी मुझे मेरे चैनल पे, तो ये टॉपिक जो है वो मैं आज कवर अप करने जा रही हूँ। और हाँ, मैंने काफ़ी टाइम से कोई वीडियो नहीं बनाई है, उसका रीज़न ये है कि मुझे अस्थमा की प्रॉब्लम है और मेरी तबीयत ठीक नहीं चल रही थी काफ़ी टाइम से। तो अब मैं कोशिश करूँगी कि अपनी वीडियोस को कंटिन्यूटी से मैं अपलोड कर सकूँ। और हाँ, मुझे ना बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो कमेंट करते हैं कि मैम हम आपकी वीडियो को एज इट इज़ एग्जाम में लिख सकते हैं, मतलब ये सारी प्रेजेंटेशन एज इट इज़ लिख सकते हैं। तो इसका आंसर है जी हाँ, मैं अपनी वीडियो को इसी पर्पज़ से ही तैयार करती हूँ कि आपको समझ आने के साथ साथ ये भी पता लग सके कि आपको एग्जाम में लिखना क्या है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको समझ तो सब कुछ आ जाता है, लेकिन उनको ये नहीं पता चलता कि हमें आंसर लिखना कैसे है और क्या लिखना है। तो मेरी ये स्लाइड्स को आप एज इट इज़ अगर आप लिख के आएंगे एग्जाम में तो आपको बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर होंगे। ओके, तो जो व्यूअर्स आज मेरी वीडियोस पे फर्स्ट टाइम आए हैं जो स्टूडेंट्स, तो उनको मैं बता दूं कि मैंने इससे पहले भी बिजनेस लॉ की बहुत सी वीडियोस बनाई हैं, कंपनी लॉ की और स्टैट्स की वीडियोस बनाई हैं। अगर आप लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो मैं उसका लिंक ऊपर आई बटन, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट्स में दे दूंगी, तो आप चेक कर लीजिएगा। So without wasting any time let's get started. अब सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि Negotiable Instrument Act जो है वो इंडिया में कब आया था। तो ये एक्ट इंडिया में 1881 में इनैक्ट हुआ था। इस एक्ट से पहले इंडिया में कौन से प्रोविजंस फॉलो होते थे? वो इंग्लिश Negotiable Instrument Act के प्रोविजन फॉलो होते थे। मींस हम पहले इंग्लिश Negotiable Instrument Act को फॉलो करते थे, लेकिन 1881 में हमने अपना ही Negotiable Instrument Act बना लिया। और ये जो एक्ट था हमारा वो पूरा का पूरा इंग्लिश एक्ट के ऊपर ही बेस्ड था, लेकिन हमने क्या करा, वही सारा एक्ट ले लिया लेकिन उसमें कुछ मॉडिफिकेशन कर दी, कुछ चेंजेस कर दिए और अपना Negotiable Instrument Act बना लिया। ये जो एक्ट है ये होल ऑफ इंडिया को एप्लीकेबल है, मीन्स सारे इंडिया में अप्लाई होता है। और जो पर्सन इंडिया में रहते हैं, चाहे वो फॉरेनर है चाहे वो इंडियन है, ये सब पे एप्लीकेबल है ये वाला एक्ट। ओके, अब आ जाओ नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होता क्या है। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट हमारा दो वर्ड से बना है, नेगोशिएबल और इंस्ट्रूमेंट। नेगोशिएबल का मतलब होता है ट्रांसफरेबल, जिसे आप ट्रांसफर कर सकते हो। इंस्ट्रूमेंट मीन्स कोई भी रिटर्न डॉक्यूमेंट जो रिटर्न फॉर्म में है, which creates a right in favour of any person, जो किसी पर्सन के अगेंस्ट कोई अधिकार क्रिएट करता है, कोई राइट क्रिएट करता है। देयरफॉर अब नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट हमारा क्या हुआ, ये एक रिटर्न डॉक्यूमेंट है जो कि एक राइट क्रिएट करता है किसी पर्सन के अगेंस्ट और जिसको हम ट्रांसफर कर सकते हैं by delivery and by endorsement से भी हम ट्रांसफर कर सकते हैं। ये हम आगे पढ़ेंगे कि ट्रांसफर कैसे कैसे होता है। तो यहाँ पे डिलीवरी का मतलब इन्होंने ये दे रखा है कि आप एक इंस्ट्रूमेंट को दूसरे को देके ट्रांसफर इजीली कर सकते हो। ओके, Next is definition. अब जो डेफिनेशन गिवन है Negotiable Instrument Act में नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट की, वो हमें सेक्शन 13 सबसेक्शन 1 के अंडर दी गई है। अब ये जो हमारी डेफिनेशन है इसमें मतलब नहीं बताया कि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, इसमें सिर्फ ये बता रखा है कि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में क्या-क्या चीजें आती हैं, जैसे कि negotiable instrument means a promissory note, bill of exchange और चेक। तो इसकी एज इट इज डेफिनेशन नहीं गिवन है चेक उसमें एक्ट में, वो जो मैंने है मैंने आपको मीनिंग समझा दिया है, लेकिन इसकी डेफिनेशन में सिर्फ यही गिवन है कि इसमें क्या-क्या चीजें इंक्लूड होती हैं। तो मुझसे अक्सर स्टूडेंट्स ये भी पूछते हैं कि मैम क्या सेक्शन लिखना ज़रूरी है एग्जाम में, तो मैं आपको बताती हूँ कि अगर आप सेक्शन लिखेंगे एग्जाम में तो आपको ज़्यादा मार्क्स स्कोर होंगे, आपको ज़्यादा अच्छे मार्क्स मिलेंगे अगर आप लॉ में सेक्शन लिखेंगे। लेकिन एक चीज़ का और ध्यान रखिए, अगर आपको सेक्शन याद नहीं है तो गलत सेक्शन नहीं लिख के आना, क्योंकि गलत सेक्शन से आपके मार्क्स कट जाएंगे। अगर आप भूल गए हैं सेक्शन तो छोड़ दीजिए, लेकिन अगर आपको याद है तो बहुत अच्छा है, मार्क्स ज़्यादा आपको स्कोर होंगे, लेकिन गलत नहीं लिख के आना। अक्सर ये स्टूडेंट्स मुझे कमेंट करते हैं, तो मैंने वीडियो के थ्रू मैं इसे क्लियर करना चाह रही थी। अब आ जाओ एग्जाम्पल ऑफ नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट। ये सारे जो होते हैं हमारे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, ठीक है। लेकिन हम इस एक्ट में ये बेसिकली तीन नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स पढ़ेंगे, promissory note, bill of exchange और cheques. Next is example of non negotiable instrument. ये इंस्ट्रूमेंट हमारे नॉन नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, money order, fixed deposit receipt, national saving certificate, postal order, letter of credit, share certificate. कई बार 2 मार्क्स का क्वेश्चन आ जाता है कि क्या ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है या नहीं, तो उस पर्पस के लिए मैंने आपको ये दे दिया है, आप लिख सकते हैं अपने एग्जाम में ये। नेक्स्ट इज क्वासी नेगोशिएबल और सेमी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि वो मतलब कुछ फीचर्स तो उसमें नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स की हैं, लेकिन कुछ फीचर्स नहीं हैं, ठीक है। हर रिटर्न डॉक्यूमेंट तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट नहीं होता ना, तो मीन्स उसमें कुछ फीचर है और कुछ नहीं है, वो सेमी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होते हैं। ये मैं आपको समझाती हूँ। These instruments are also capable of being transferred by delivery और बाय एंडोर्समेंट। क्वासी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को हम इजीली ट्रांसफर कर सकते हैं या तो डिलीवरी से या फिर एंडोर्समेंट से। डिलीवरी का मतलब होता है कि आपने किसी को, जैसे कोई चेक है, खाली चेक है, उस पर साइन करके आपने दूसरे पर्सन को दे दिया, तो वो हो गया आपने डिलीवरी से ट्रांसफर कर दिया, ठीक है। लेकिन एंडोर्समेंट का मतलब होता है आपने उस पर्सन को चेक दिया उसका नाम लिख के कि मैं इसको ट्रांसफर कर रहा हूं, तो वो एंडोर्समेंट से आप ट्रांसफर कर रहे हो, ठीक है। तो जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं क्वासी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, वो डिलीवरी से भी ट्रांसफर होते हैं, एंडोर्समेंट से भी ट्रांसफर होते हैं। लेकिन अब फर्क क्या है इसमें? But the transferor of these documents cannot give to the holder a better title than he himself had. Title का मतलब लॉ की लैंग्वेज में होता है ownership, which is the fundamental condition for a document to qualify as a negotiable instrument. लेकिन सेमी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में ये कंडीशन नहीं होती है। मींस एक पर्सन जो ट्रांसफर कर रहा है दूसरे पर्सन को इंस्ट्रूमेंट, वो अपने से बेटर ओनरशिप दूसरे पर्सन को नहीं दे सकता। अब मैं आपको ये एग्जांपल से बताती हूँ। जैसे कि एक पर्सन को एक चेक पड़ा हुआ मिल गया, ए पर्सन जिसका नाम ए था, उसे चेक जो है वो रास्ते में पड़ा हुआ मिल गया जिसपे साइन थे, अमाउंट था, ठीक है। तो अब वो जो है वो पर्सन क्या बन गया, उसने चेक उठा लिया, वो होल्डर बन गया उस चेक का, उसके पास उस चेक का पोजेशन आ गया है। अब उसका टाइटल क्या है, defective. Title defective, title means उसकी ओनरशिप डिफेक्टिव है। क्यों? क्योंकि वो उस चेक का ओनर नहीं है, उसे तो रास्ते में पड़ा हुआ मिला ना, तो उसका टाइटल डिफेक्टिव है। अब नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में क्या होता है कि जैसे ही अगर जैसे ए ने किसी को कोई पेमेंट करनी थी, कोई गुड्स खरीदे थे उसने बी से, उसने वो जो चेक है बी को दे दिया। अब बी को ये नहीं पता कि ए को वो चेक रास्ते में पड़ा हुआ मिला है, बी को नहीं पता कि ए का जो टाइटल है वो डिफेक्टिव है, बी ए की जो ओनरशिप है वो डिफेक्टिव है। अब बी ने तो उसे गुड्स बेचे थे, तो बी ने Consideration के बदले में उससे चेक ले लिया, ठीक है, और साथ में बी को ये भी नहीं पता कि इसे रास्ते में पड़ा हुआ चेक मिला, तो यहाँ पे जो बी है वो होल्डर इन ड्यू कोर्स बन जाएगा। मींस उसने Consideration के बदले में और गुड फेथ में उससे चेक लिया है। Consideration का मतलब होता है कुछ लेने के बदले में कुछ देना, ठीक है। तो यहाँ पे बी जो है वो हमारा होल्डर इन ड्यू कोर्स बन जाएगा। अब यहाँ पे ए का टाइटल डिफेक्टिव है, लेकिन यहाँ पे जो बी है उसका टाइटल डिफेक्टिव नहीं होगा, उसे बेटर टाइटल मिल जाएगा ए से। ये कंडीशन होती है हमारी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में, और यही कंडीशन हमारी मिसिंग होती है किसमें, क्वासी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में। मींस क्वासी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में अगर ए बी को ट्रांसफर करता है इंस्ट्रूमेंट, तो अगर ए का टाइटल डिफेक्टिव है तो बी का टाइटल भी डिफेक्टिव होगा, किसमें, क्वासी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में। लेकिन ये कंडीशन नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में फॉलो नहीं होती है। उसमें ये कहा जाता है कि अगर ए का टाइटल डिफेक्टिव है और अगर वो बी को ट्रांसफर करता है तो बी जिसने Consideration के अगेंस्ट उससे इंस्ट्रूमेंट लिया है और उसने गुड फेथ में लिया है, मींस उसको नहीं पता कि ए का टाइटल डिफेक्टिव है, तो जो बी है उसको बेटर टाइटल मिल जाएगा किससे, ए से, ठीक है। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। तो क्वासी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट क्यों क्वासी कहलाता है, क्योंकि उसमें जो होल्डर है वो अपने से बेटर टाइटल दूसरे को नहीं दे सकता, लेकिन नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में अपने से बेटर टाइटल दूसरे को दिया जा सकता है। Therefore, the provision of the Negotiable Instrument Act 1881 does not apply to them. तो quasi negotiable instrument negotiable instrument के अंडर नहीं आते हैं, इसलिए नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के प्रोविजन उस पर अप्लाई नहीं होते हैं। अब कौन-कौन से होते हैं हमारे नेगोशिएबल, क्वासी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स? ये होते हैं हमारे dock warrants, bill of lading, railway receipt और वॉर फिंगर सर्टिफिकेट। ये आपको लर्न ही करने हैं नाम कि ये जो होते हैं हमारे क्वासी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। Next is what are the essential characteristics of a negotiable instrument. एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स की क्या features होती हैं, तो हम ये एक एक करके पढ़ेंगे। ये 12 features हैं इसकी।
First is written. A negotiable instrument is a written document, it can never be oral. सबसे पहली कंडीशन यही थी इंस्ट्रूमेंट की कि वो रिटन होना चाहिए, तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट लिखती में होना चाहिए, वो ओरल कभी नहीं हो सकता। नेक्स्ट इज फ्रीली ट्रांसफरेबल और नेगोशिएबिलिटी। इसे हम इजीली ट्रांसफर कर सकते हैं नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को। मैच्योरिटी डेट से पहले पहले जितनी बार मर्जी ट्रांसफर करो इसे। The property of the instrument can be transferred freely from one person to another by delivery. या तो डिलीवरी से कर सकते हो या फिर एंडोर्समेंट से कर सकते हो। अगर तो आपका इंस्ट्रूमेंट बियरर है तो उस केस में आप कैसे ट्रांसफर करते हो, आप डिलीवरी से ही ट्रांसफर कर देते हो। अगर आपका इंस्ट्रूमेंट ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट है तो आपको एंडोर्समेंट की भी जरूरत पड़ती है डिलीवरी के साथ साथ, ठीक है। तो एंडोर्समेंट और डिलीवरी तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ठीक है। बियरर इंस्ट्रूमेंट होता है जो खाली इंस्ट्रूमेंट होता है जिसके ऊपर आ, किसी का नाम नहीं होता, जैसे चेक होता है उसके ऊपर कोई नाम नहीं है, सिंपल साइन है और अमाउंट है, उसे बेयरर इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं। या फिर मीन्स जो इंस्ट्रूमेंट आप बैंक में जाके इनकैश करा सकते हो। लेकिन जो ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट होता है उसे सीधा आप बैंक से पैसे नहीं ले सकते, वो आपके अकाउंट में जाता है और अकाउंट से ही आप फिर विड्रॉ कर सकते हो। तो ये हम आगे पढ़ेंगे बियरर और ऑर्डर। बस आप यहाँ पे ये ध्यान रखिए कि जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होता है वो इजीली ट्रांसफरेबल होता है, उसे आप कितनी भी बार मर्जी ट्रांसफर कर सकते हो, या फिर डिलीवरी से या फिर एंडोर्समेंट से। Okay, next is signature. A negotiable instrument is complete and effective only when it is duly signed. A negotiable instrument तभी कंप्लीट होता है अगर वो उस पर साइन हो, क्योंकि अगर किसी चीज पे साइन ही नहीं है तो उसकी क्या वैल्यू होगी। तो signature may be a part of the instrument, may be on the means instrument के किसी भी पार्ट पे साइन होना जरूरी है, ठीक है। वो कहीं पर भी हो सकता है, इंस्ट्रूमेंट के किसी भी पार्ट पे, फेस पे भी हो सकता है, कहीं पे भी, ठीक है। Next is title of the holder is free from all defects. ये पॉइंट मैंने आपको अभी पहले समझाया है, ठीक है, कि जो टाइटल होता है, जो ओनरशिप होती है होल्डर की, वो डिफेक्ट से फ्री होती है। A person who takes the negotiable instrument bonafide, bonafide का मतलब होता है in good faith. In good faith का मतलब होता है कि उसे नहीं पता कि दूसरी पार्टी का टाइटल डिफेक्टिव है। And for value, for value का मतलब Consideration, मतलब आपने फ्री में नहीं ले रहे आप उससे इंस्ट्रूमेंट, आपने बदले में उसे कुछ दिया है। He is known as holder in due course, तो उसे हम होल्डर इन ड्यू कोर्स कहते हैं। Gets the instrument free from all defects in the title of the transfer, ठीक है। अगर ट्रांसफरर के टाइटल में कहीं पर भी डिफेक्ट है तो उसका असर होल्डर इन ड्यू कोर्स पे कभी नहीं पड़ता। अगर उसने वो इंस्ट्रूमेंट बोनाफाइड लिया है, मींस गुड फेथ में लिया है, उसे नहीं पता कि टाइटल डिफेक्टिव है और उसने एक वैल्यू के अगेंस्ट लिया है, मतलब Consideration के बदले में लिया है, तो उस केस में वो इंस्ट्रूमेंट फ्री हो जाएगा सारे डिफेक्ट से, ठीक है। मीन्स उसे बेटर टाइटल मिल जाएगा ट्रांसफरर से। He is not in any way affected by the defect in the title of the transferor और एनी प्रायर पार्टी, ठीक है। तो उसे कोई भी असर नहीं होगा अगर टाइटल के, अगर ट्रांसफरर के टाइटल में डिफेक्ट है, ठीक है। जैसे सपोज अगर वो आ, कोई इंस्ट्रूमेंट था जिसके टाइटल में डिफेक्ट था, ए ने बी को ट्रांसफर कर दिया, बी जो था वो होल्डर इन ड्यू कोर्स था। अब बी को अगर पेमेंट नहीं हुई उसकी, तो वो जितनी भी पार्टीज इन्वॉल्व होंगी उस इंस्ट्रूमेंट में वो सब पे केस कर सकता है। कल को ये नहीं कह सकते कि भाई ये इंस्ट्रूमेंट के टाइटल में डिफेक्ट था, क्यों? क्योंकि जैसे ही वो instrument holder in due course के पास आया तो वो it will be free from all defect, means holder in due course को तो पैसे मिलेंगे ही, ठीक है। Next is right to sue in his own name. ये वही पॉइंट आ गया है कि अगर जो इंस्ट्रूमेंट, Negotiable Instrument का जो होल्डर होता है, होल्डर इन ड्यू कोर्स, उसके पास पूरा हक होता है कि वो Negotiable Instrument पे स्यू कर सकता है अपने नाम के ऊपर अगर उसे पैसे नहीं मिलते हैं। सपोज अगर उसे कोई चेक मिला या प्रोमिसरी नोट मिला या फिर, अ, सपोज उसे बिल ऑफ एक्सचेंज मिला और अगर उसकी पेमेंट टाइम पे नहीं हुई तो वो अपने नाम से किसी भी पार्टी पे, जितनी भी पार्टी इन्वॉल्व है उन पे केस कर सकता है, ठीक है, या फिर जिसने उसे ट्रांसफर करा है वो उस पर वो केस करके वो मनी जो है वो रिकवर कर सकता है। A negotiable instrument can be transferred any number of times. A negotiable instrument को आप कितनी भी बार ट्रांसफर कर सकते हो, लेकिन मैच्योरिटी की डेट से पहले, मैच्योरिटी के बाद वो ट्रांसफरेबल नहीं रहता है। And the holder of the instrument need not to give any notice of transfer to the debtor. और जब भी आप उसे ट्रांसफर करोगे चेक को, तो आपको हर बार डेटर को इंफॉर्मेशन नहीं देनी पड़ेगी कि मैं इसे ट्रांसफर कर रहा हूँ। जैसे सपोज अगर ए ने बी को चेक दिया, ठीक है, अब बी ने आगे कोई पेमेंट करनी थी तो उसने सी को चेक दे दिया, तो बी को ए को बताने की जरूरत नहीं है कि मैं अपना चेक ट्रांसफर कर रहा हूँ, तो मीन्स उसे कोई भी नोटिस देने की जरूरत नहीं है। तो मैच्योरिटी डेट तक ये नंबर ऑफ टाइम्स जो है वो ट्रांसफर हो सकता है और होल्डर के पास ये हक है, वो अगर उसे पेमेंट नहीं मिलती है तो वो पार्टीज पे केस करके अपना अमाउंट रिकवर कर सकता है। Next is unconditional. A negotiable instrument is always unconditional, means उसमें कोई कंडीशन जुड़ी हुई नहीं होनी चाहिए। A promise to pay और any order to pay in a negotiable instrument must be unconditional. मतलब कुछ भी अगर आप जो आप प्रॉमिस कर रहे हो पे करने के लिए या फिर आप ऑर्डर कर रहे हो पे करने के लिए, प्रॉमिस हम करते हैं प्रोमिसरी नोट में और ऑर्डर हम करते हैं बिल ऑफ एक्सचेंज में, तो उस केस में अगर आप कुछ भी कर रहे हो तो वो अनकंडीशनल होना चाहिए, ऐसे नहीं कि आपने उसमें कोई कंडीशन जोड़ दी है, ठीक है, तो वो अनकंडीशनल होना बहुत जरूरी है। Next is payable to order और बियरर। ये मैंने पहले भी बताया, negotiable instrument either to order payable होता है या फिर बियरर पेबल होता है। बियरर, बियरर मीन्स कोई भी जिसको भी आप दे रहे हो वो जाके बैंक में जाके इनकैश करा सकता है, उसके बदले में वो पैसे ले सकता है। और ऑर्डर मीन्स आपने उसका नाम लिख दिया है कि इसको पेमेंट कर देना, मीन्स आपने उसका नाम लिख दिया और वो जाके बैंक में जाएगा और बैंक में, बैंक जो है वो उसके अकाउंट में ट्रांसफर करेगा उस अमाउंट को, फिर आप अपने एटीएम से या फिर अपने चेक से उसे विड्रॉ उस अमाउंट को कर सकते हो, ठीक है। तो ये दोनों में से कोई भी हो सकता है negotiable instrument. The next is substitute for money. The status of negotiable instrument is equivalent to cash as before the date of its maturity. Negotiable instrument cash के इक्वल ही माना जाता है, ठीक है, मैच्योरिटी डेट से पहले पहले, मैच्योरिटी के बाद तो उसकी कोई वैल्यू ही नहीं रह जाती ना, तो वो कैश के बराबर ही माना जाता है। अब जो बिल ऑफ एक्सचेंज होता है उसे आप जाके बैंक से डिस्काउंट करा सकते हो। अगर आपको किसी ने बिल दिया है तो आप आपने पढ़ा होगा अकाउंट्स में, टर्म पढ़ी होगी इलेवन ट्वेल्थ में, डिस्काउंटिंग ऑफ बिल। आप बैंक के पास जाते हो, आप बैंक को वो अपना बिल दे सकते हो और बैंक जो है वो कुछ पैसे अपने काट के आपको वो पैसे दे देता है, और जब मैच्योरिटी आती है तो बैंक उस पार्टी से पूरे पैसे रिकवर कर लेता है। तो ये एक ये मनी का, अ, इक्विवेलेंट ही माना जाता है क्या, negotiable instrument. Next is certain sum of money. A negotiable instrument is valid only when it is drawn for a certain sum of money. Obviously एक negotiable instrument आप तभी ड्रॉ कर सकते हो अगर उसमें मनी मेंशन्ड है। अगर आपने मनी जो है वो सर्टेन नहीं लिखी है, ठीक है, जैसे अगर ए ने बी को कोई बिल दिया कि मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा, पैसे कितने देने हैं वो तो नहीं मेंशन ना, तो वो जो है वो Negotiable Instrument नहीं माना जाएगा। उसमें सर्टेनिटी होना जरूरी है और मनी जो है वो सर्टेन होनी चाहिए और वो मेंशन होनी चाहिए किसके ऊपर, Negotiable Instrument के ऊपर, तभी तो आप उसे ट्रांसफर कर सकते हो ना। अगर आपने मनी ही सर्टेन नहीं रखी है तो आप कैसे ट्रांसफर करोगे। Next is payment in money. A negotiable instrument must be payable only in money. Money में ही पेबल होगा और किसी चीज़ में पेबल नहीं होगा, ऐसा नहीं है आप किसी को कहो कि मैं पैसे के बदले में तुम्हें कोई चीज़ दे देता हूँ, नहीं। तो कौन सी मनी जो कि इंडिया में अभी एट प्रेजेंट चल रही है, legal tender money of India, जो अभी एट प्रेजेंट इंडिया में मनी जो है वो करेंसी चल रही है। Next is no notice of transfer. ये मैंने आपको पहले भी बता दिया कि एक negotiable instrument number of time transfer हो सकता है मैच्योरिटी डेट से पहले पहले, और ट्रांसफरर को कोई ज़रूरत नहीं है नोटिस देने की हर बार डेटर को जब भी वो ट्रांसफर करेगा इंस्ट्रूमेंट को। Next is presumption. The consideration is not mentioned on the negotiable instrument. It is presumed that the negotiable instrument has been drawn for a valuable consideration. अब Consideration मेंशन नहीं होती है Negotiable Instrument में। कभी ए पार्टी बी पार्टी को जब चेक देती है तो कभी क्या उस पर लिखा होता है कि मैं चेक किस पर्पस के लिए ले रहा हूँ। सपोज अगर आप किसी को दस हज़ार का चेक दे रहे हो तो कभी चेक पे आप ये लिखते हो कि मैंने इससे दस हज़ार के गुड्स लिए थे तब मैं चेक दे रहा हूँ? नहीं, आप कभी भी Consideration मेंशन नहीं करते हो। Consideration मतलब आपने बदले में क्या लिया है उससे, ठीक है। तो ये माना जाता है कि Negotiable Instrument अगर आपने कभी भी ड्रॉ करा है या किसी पार्टी को दिया है तो वो वैल्यूएबल Consideration के बदले में ही दिया होगा, क्योंकि आप जो है फ्री में तो नहीं देते हो ना। तो जो आप फ्री में अगर कुछ देते हो तो वो Negotiable Instrument के अंदर नहीं आता है, ठीक है। तो मीन्स Consideration जो है वो होनी ज़रूरी है और वो मेंशन होनी ज़रूरी नहीं है। मीन्स Negotiable Instrument पे आप मेंशन नहीं करते हो कि आपने उसके बदले में क्या लिया है, लेकिन ये माना जाता है कि Negotiable Instrument जो है वो Consideration के बदले में ही दूसरी पार्टी को दिया जाता है। ओके, तो ये उसकी Characteristics थी। अब आ जाओ इसकी क्या प्रिजम्पशन है। प्रिजम्पशन मीन्स जो मानी जाती है, जो एज्यूम किया जाता है Negotiable Instrument के अगेंस्ट, ये सेक्शन 118 ऑफ Negotiable Instrument Act के अंडर दी गई है। तो ये हम एक एक करके सारी पढ़ेंगे।
First is consideration. तो ये Consideration क्या मतलब होता है? Consideration का मतलब होता है कुछ लेने के बदले में कुछ देना, ठीक है। तो जब हम किसी के साथ कुछ, अ, अ, सेल परचेज या कुछ भी करते हैं तो Consideration होना ज़रूरी है। ये मैंने सेल ऑफ गुड्स एक्ट जब पढ़ाया था तब बताया था आपको। तो Consideration का मतलब मैंने आपको कॉन्ट्रैक्ट जब कराया था तब बहुत अच्छे से क्लियर करा था। तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में भी ये माना जाता है कि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट बनाया जाता है, ड्रॉ किया जाता है, एक्सेप्ट किया जाता है Consideration के बदले में। तो कोर्ट ये मान के चलता है कि कोई भी इंस्ट्रूमेंट जो है वो Consideration उसमें प्रेजेंट होती ही है, तभी आप दूसरे को पेमेंट कर रहे हो ना। अगर Consideration प्रेजेंट नहीं है तो आप फ्री में किसी को पेमेंट क्यों करोगे? Until the contrary is proved. Until the contrary, contrary का मतलब होता है जब तक दूसरी पार्टी ये प्रूव नहीं कर देती कि Consideration नहीं थी, तब तक तो कोर्ट यही मान के चलेगा कि जो भी इंस्ट्रूमेंट, अ, ट्रांसफर हो रहा है वो Consideration उसमें प्रेजेंट है ही। Okay, next is date. Where the negotiable instrument is dated, जब नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट पे जो डेट लिखी होती है ये माना जाता है कि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट उसी दिन बनाया गया है या फिर उसी दिन ड्रॉ किया गया है, ठीक है। ये प्रिजम्पशन का मतलब होता है जो चीजें मानी जाती है, एज्यूम किया जाता है जिसके regarding. Time of acceptance, until the contrary is proved, मतलब जब तक दूसरी पार्टी प्रूव ना कर दे तब तक ये माना जाता है। Every accepted bill of exchange presumed to have been accepted within reasonable time after its issue but before its maturity. ये माना जाता है कि जो बिल ऑफ एक्सचेंज है वो एक्सेप्ट किया गया है रीजनेबल टाइम, मतलब जो टाइम उसका होना चाहिए था एक्सेप्टेंस का उसी के अंदर वो एक्सेप्ट किया गया है और मैच्योरिटी के पहले एक्सेप्ट किया गया है, मतलब इशू के बाद, इशू करने के बाद और मैच्योरिटी से पहले एक्सेप्ट किया जा गया है, ये माना जाता है। Next is time of transfer. Until the contrary, unless the contrary is proved, it shall be presumed that every transfer of negotiable instrument was made before its maturity, कि कोई भी negotiable instrument जो है वो ट्रांसफर किया गया है मैच्योरिटी से पहले। There is no presumption as the exact date of negotiation, मतलब एग्जैक्ट डेट नहीं दी जाती है, लेकिन ये माना जाता है, तो ये माना जाता है कि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट जो है वो ट्रांसफर हुआ है मैच्योरिटी से पहले, ठीक है। Next is order of endorsement. Until the contrary is proved, it shall be presumed that endorsement appearing on the negotiable instrument was made in order in which they appear thereon. तो negotiable instrument पे जो endorsement है वो जैसे जैसे जिस जिस order में लिखी गई है तो ये माना जाता है कि वो endorsement उसी order में हुई है। मतलब पहले जिसका नाम होगा उसी को पहले ट्रांसफर हुआ है, फिर दूसरे नंबर पे जैसे हुआ जिसका नाम होगा तो उसको बाद में ट्रांसफर हुआ है। तो मीन्स जो ऑर्डर उसके फेस पे मेंशन है इंस्ट्रूमेंट पे वही ऑर्डर फॉलो किया गया है, तो ये माना जाता है।
Next is stamp. Until the contrary is proved, it shall be presumed that a lost promissory note, bill of exchange or check was duly stamped. Similar presumption may also arise when the negotiable instrument has been destroyed. अगर कोई negotiable instrument गुम हो जाता है, ठीक है, तो promissory note, bill of exchange और चेक ये माना जाता है कि उस पर स्टैंप होगी ही, मीन स्टैंप उस पर लगी हुई होगी। अगर वो डिस्ट्रॉय भी हो जाता है, इंस्ट्रूमेंट खत्म भी हो जाता है, तो भी एज्यूम किया जाता है कि उसके ऊपर स्टैंप मेंशन होगी ही। Next is holder in due course. Until the contrary is proved, it shall be presumed that the holder of a negotiable instrument is holder in due course. मैंने पहले भी बताया है, होल्डर इन ड्यू कोर्स वो पर्सन होता है जो Consideration के बदले में गुड्स को लेता है, सॉरी, जो Consideration के बदले में इंस्ट्रूमेंट्स को लेता है और जो बोनाफाइड लेता है, मींस गुड फेथ में, उसे नहीं पता कि टाइटल डिफेक्टिव है या नहीं है, ठीक है। तो जो गुड फेथ में और Consideration के बदले में इंस्ट्रूमेंट को लेता है उसे होल्डर इन ड्यू कोर्स कहते हैं। तो ये माना जाता है जब तक ये प्रूव नहीं हो जाता कि हर कोई होल्डर जो है वो होल्डर इन ड्यू कोर्स है। Every holder of a negotiable instrument is presumed to have paid consideration for it and have taken it in good faith. तो ये कोर्ट एज्यूम करता है कि किसी ने भी, जिसने भी Negotiable Instrument दिया लिया है, उसने उसके बदले में Consideration दी ही है और उसने गुड फेथ में लिया है। But if the instrument was obtained from lawful owner by the mean of offence और फ्रॉड, लेकिन अगर आप उसके लॉफुल ओनर से, जो कि उसका ओनर होना चाहिए था, उससे आप फ्रॉड से इंस्ट्रूमेंट ले लेते हो, तो होल्डर को ये प्रूव करना पड़ता है कोर्ट में कि वो होल्डर इन ड्यू कोर्स है, ठीक है। Then the holder has to prove. Okay, then next is proof of protest. In a suit upon an instrument which has been dishonored, the court shall on the proof of protest presume the fact of dishonor unless and until such fact is disapproved. इसका मतलब ये है कि जब भी कोई इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो जाता है, डिसऑनर का मतलब होता है कि इंस्ट्रूमेंट की मैच्योरिटी डेट आई लेकिन आपको पेमेंट नहीं मिली, ठीक है, तो हम कहते हैं कि वो इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया है। तो जब आपका इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर होता है तो आप क्या करते हो, आप कोर्ट में जा सकते हो, लेकिन कोर्ट में जाने से पहले कोर्ट के बाहर जो नोटरी पब्लिक वाले बैठे होते हैं, आपको इंस्ट्रूमेंट उनके पास ले जाना होता है और, और आप उस इंस्ट्रूमेंट की नोटिंग करवाते हो, मीन्स वो अपने पास ये लिख लेते हैं कि हाँ ये आपका इंस्ट्रूमेंट जो है वो डिसऑनर हो गया है, ठीक है। तो आप क्या करते हो, वो आपको बदले में एक एक सर्टिफिकेट इशू करके देते हैं और उस सर्टिफिकेट में ये मेंशन करके देते हैं कि आपका इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया है। तो जब आपको सर्टिफिकेट मिल जाता है उसको हम बोलते हैं प्रोटेस्टिंग। तो आप उस सर्टिफिकेट को एज it is court में ले जा सकते हो और कोर्ट जो है वो उसे एक प्रूफ की तरह मानेगा कि जो आपका इंस्ट्रूमेंट है वो डिसऑनर हो चुका है, ठीक है। तो फिर जो ये Negotiable Instrument की जो प्रोटेस्टिंग होती है ये मानी जाती है, मीन्स जो वो सर्टिफिकेट आपको इशू हुआ है, अगर आपने उसकी नोटिंग और प्रोटेस्टिंग करा ली है तो ये कोर्ट मान के चलता है कि जैसे ही आपकी प्रोटेस्टिंग हो गई है, आपको सर्टिफिकेट मिल गया है, तो कोर्ट ये मान के चलता है कि आपका इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो चुका है जब तक उसे दूसरी पार्टी जो है वो डिसअप्रूव नहीं करती है। ओके, सो आई होप आपको आज का टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। इनकेस अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और हाँ, अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ आता है और आप आगे फर्दर भी मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरी वीडियो को लाइक शेयर कर सकते हैं। So thank you.